आरकेएसडी कॉलेज में जिला आड़ती एसोसिएशन के प्रधान अश्वनी शोरेवाला का प्रधान बनना लगभग तय है। 21 में से 19 कॉलेजियम सदस्यों ने सर्वसम्मति से उनके चयन पर मोहर लगा दी है। इसके साथ ही पंकज बंसल को लगातार तीसरी बार महासचिव चुना गया है। साथ ही श्याम बंसल को इस बार उप प्रधान के लिए सभी 19 सदस्यों में सर्वसम्मति हुई है। 26 फरवरी को नामांकन पत्र जमा करवाने के साथ ही साफ हो जाएगा कि 2 मार्च को होने वाला चुनाव महज औपचारिकता रह जाएगा। देखिए मौजूदा प्रधान व भावी प्रधान ने इस बारे में क्या बताया। प्रधान जी, कई दिनों से कॉलेज के चुनाव को लेकर के, कॉलेजियम के चुनाव के बाद चर्चाएँ थी कि कमेटी में बनेंगी और उसमें कई उम्मीदवार आ सकते हैं, पर पता चला कि दो दिन पहले एक मीटिंग हुई थी, उसमें कोई सर्वसम्मति बनी है, क्या फैसला हुआ है?
जैसा कि आप सभी को पता है कि राष्ट्रीय विद्या समिति की गवर्निंग बॉडी का चुनाव दो तारीख के लिए निर्धारित है। उसके लिए हमारे ग्रुप की तरफ से प्रधान पद के लिए अश्विनी शोरेवाले जी और वाइस प्रधान के लिए श्री श्याम बंसल जी, सेक्रेटरी के लिए पंकज बंसल जी और ट्रेजरर के लिए जो है श्री अशोक मंगल जी। जो है चा, ये चारों जो है आज इन्होंने जो है निर्वाचन पत्र लिए हैं, जो कि 26 तारीख को ये भर के और चुनाव अधिकारी को सबमिट किए जाएंगे।
प्रधान जी, जो मीटिंग हुई थी दो दिन पहले, उसमें कितने कॉलेज मेंबर थे जिसमें सर्वसम्मति से फैसला लिया गया?
उसमें हमारे ग्रुप से 19 कॉलेज मेंबर बने हैं और 19 के 19 कॉलेज मेंबर्स ने अपनी सम्मति जो है जाहिर की कि भाई ये चारों कैंडिडेट हैं, ये ठीक है और इन चारों कैंडिडेट को ही चुनाव लड़ लड़वाया जाए।
बीच में शहर में चर्चाएं चली कि एक से ज़्यादा प्रधान पद के उम्मीदवार आ सकते हैं और कुछ लोगों के नाम भी चर्चाओं में चले, तो किस तरह से उस चीज़ को आप लोगों ने विचार विमर्श करके जो है फाइनल किया?
ये सिर्फ अफवाह थी। हमारे ग्रुप से जो है शुरू से ही अश्विनी जी का नाम प्रधान के लिए था और अश्विनी जी को ही हमारा ग्रुप प्रधान बनाएगा।
प्रधान जी, आज आपने ये ये पब्लिकली स्वीकार किया कि अश्विनी जी का नाम था और पहले से ही शहर में इस बात की चर्चाएं थी कि अश्विनी जी का आपके ग्रुप ने नाम लगभग तय कर रखा है, तो आप ग्रुप को लेकर के आप क्या कहेंगे कि जो आपका फैसला था वो सभी आपके साथ हैं और एकजुटता के साथ आप लोगों ने ये फैसला अब सिरे चढ़ाने जा रहे हैं आप लोग?
ये फैसला मेरा अकेले का नहीं था, ये सभी उन्नीस कॉलेज मेंबर का फैसला हुआ है कि अश्विनी जी जो है अब की बार प्रधान पद के उम्मीदवार हैं और अश्विनी जी ही प्रधान होंगे।
नहीं, आपकी जो कमिटमेंट थी पहले भी इस बात की चर्चाएं रही हैं कि आपका एक फैसला पहले से ही ऑलरेडी आप लोगों ने कर रखा है, तो जो कमिटमेंट पे खरा उतरे हैं शहर में, आप उसको लेकर के क्या कहेंगे, अपने साथियों को लेकर क्या कहेंगे?
मेरी कमिटमेंट ये थी कि मैं अब की बार जो है प्रधान पद का उम्मीदवार नहीं होऊंगा और अश्विनी जी से मैंने कहा था कि अश्विनी जी मैं आपके साथ हूँ और अगर आप प्रधान बनते हो तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। और मैंने जो है अश्विनी जी को शुरू से कह दिया कि मैं आपके साथ खड़ा हूँ और आपको प्रधान बनाने में पूरी की पूरी आपकी मदद करूँगा।
प्रधान जी, एक ये लोगों के मन में रहता है कि आरवीएस और आरकेएसडी कॉलेज प्रबंधक समिति का चुनाव, ये जो चुनाव है वो क्या है और आरवीएस का चुनाव है तो फिर आरकेएसडी कॉलेज का चुनाव कब होगा, उसकी क्या व्यवस्था है?
जब से ये नए नया सोसाइटी एक्ट 2012 आया है और 2012 के एक्ट के मुताबिक ही सोसाइटीज़ का चुनाव होना है। पहले जो है सात तारीख को जो चुनाव हुआ था, इसका 21 कॉलेजियम का चुनाव हुआ था। ये 21 कॉलेजियम मेंबर्स जो है अब गवर्निंग बॉडी के ऑफिस बीरर चुनेंगे, जिसका चुनाव दो तारीख को होना तय हुआ है। और इसका चुनाव होने के बाद गवर्निंग कॉलेज की गवर्निंग बॉडी के चार ऑफिस बीरर का चुनाव होगा। उसके बारे में कॉलेज की गवर्निंग बॉडी का की मीटिंग जो है कॉल की जाएगी और वो उसमें जो है चुनाव शेड्यूल फाइनल करेंगे।
धन्यवाद सर। तो अब हम बात करेंगे भावी प्रधान अ, अ, सोनी जी से, जो अ, लगभग जो है अ, निर्विरोध अ, चुने जा सकते हैं। हालांकि दो मेंबर मीटिंग में नहीं थे, वो अ, उन्होंने इलेक्शन अपोजिट साइड से भी लड़ा था। प्रधान जी से बात करेंगे। अ, सोनी जी, पहले तो आपका एडवांस में बताइए।
Thank you thank you जी।
अ, आप क्या कहेंगे जो कॉलेज मेंबर्स ने आपका नाम प्रपोज किया है अपने सर्वसम्मति से और आज आप लोगों ने फॉर्म भी लिए हैं?
ऐसे आज हमने चारों जनों ने, हमारे कैंडिडेट्स ने हमने फार्म ले लिया है। जैसा सकेत जी ने आपको बताया भी है, आपस में हमारी सबकी बात हुई थी ये। तो बैठ के सकेत जी बोले, भाई अब की बार मैं प्रधान पद का दावेदार नहीं हूँ, तो अश्विनी जी आप ही प्रधान पद के दावेदार होंगे। तो ये पहले भी बात हुई थी हमारी और आज भी हम उसी बात पे कायम है। और देखो, चुनाव तो जब होते हैं, अफवाहों का बाज़ार तो गर्म रहता ही है, लेकिन मैं आ गया, सकेत जी आ गए, हम अपनी ज़ुबान के हमेशा ही पक्के रहे हैं। आपको, आप सकेत जी के बारे में भी जानते हो, मेरे बारे में और सारे मेंबर्स के बारे में भी।
बीच में चर्चाएं भाजपा कांग्रेस की भी रही।
नहीं, देखो ये तो कॉलेज की संस्था है। अगर भाजपा और कांग्रेस की बात होती तो हमारी तरफ से श्याम जी भी कैंडिडेट थे, एक दो कैंडिडेट और थे जो बीजेपी के अंदर हैं। ऐसा कुछ नहीं है, तो संस्था है, संस्था के अंदर राजनीति नहीं, राजनीति होगी तो संस्था ही ख़त्म हो जाएगी। हमारी कोशिश यही रहेगी कि जो ये संस्था है आज तक राजनीति से बाहर रही है, तो आगे भी ये राजनीति से बाहर रहे। सकेत जी से भी जब हमारी चर्चाएं चल रही थी आपस में, सिद्दीकी जी से भी, अनिल भाई से भी, सबसे जो चर्चाएं ये बात हुई और सबसे ये बात हुई है भाई इस कॉलेज को, इस संस्था को राजनीति से बाहर रखा जाए।
अ, एक तो पहले तो आप अपने उन साथियों के बारे में क्या कहेंगे जिन्होंने सर्वसम्मति से आपका नाम प्रपोज किया प्रधान पद के लिए?
सबसे पहले तो मैं अपने सभी साथियों का, मेरे को ये मान सम्मान देने के लिए उनका मैं धन्यवाद करता हूँ और सभी साथियों को ये आश्वासन देना चाहता हूँ कि इस संस्था में रहते हुए हमारे साथ भी चलते हुए उनको पूरा मान सम्मान मिलेगा।
दूसरा मेरा सवाल है कि अ, अब आप लगभग प्रधान अ, अ, बनने जा रहे हैं और निर्विरोध तो चुने जा चुने जाएंगे, तो आपकी क्या योजनाएं कॉलेज को लेकर रहेंगी? क्या आपके अ, जो मन में है कि कॉलेज हम ये करेंगे?
ऐसे है, ये बातें कई बार हो चुकी हैं अभी कॉलेज के। सबसे पहले तो ये बात है, जो हमारे, हमने पीछे मैं छः साल से सकेत जी ने बारह साल ही लगा लो आप, ग्यारह के, ग्यारह से यहाँ पे हमारा ग्रुप कॉलेज के अंदर आया था। आप देखते हो कॉलेज में काफ़ी काम हुआ है, तो ये तो दोबारा जो काम पेंडिंग कुछ रह गया है वो सारा का सारा मिलके हम सारा काम पूरा करेंगे। और योजनाओं की तो बात है, योजनाएं तो बैठ के ही बनेंगी जब सारा ग्रुप है, सकेत जी हैं, सतीश जी हैं, अनिल भाई है, और ये सारे जो हमारे नए कई मेंबर हमारे नए भी चुन कर आए हैं, तो इन सबसे मिलके बैठ के नई नई योजनाओं पे कार्य होगा। और जो भी कोर्सेज वगैरह हमारे कॉलेज के अंदर नहीं है उनको लेके आने की पूरी कोशिश करेंगे, ताकि शहर के अंदर इस संस्था का और जो हरियाणा के अंदर इस संस्था का नाम है उसको आगे बढ़ाया जाए, और जो आज तक संस्था का नाम रहा उसको उससे आगे बढ़ाया जाए, ना कि उससे नीचे लेके आया जाए।
कॉलेज में बहुत सारे फील्ड हैं काम कर, एकेडमिक है, स्पोर्ट्स है और रोज़गार के लिए भी यहाँ कई कोर्स आ सकते हैं। आपकी प्राथमिकताएं क्या रहेंगी?
जो आपने बात कही है स्पोर्ट्स की, सतीश जी के समय में मेरे ख्याल ऑडिटोरियम बना था, ऑडिटोरियम सतीश जी के समय में बना था, और उसके बाद वहाँ ये जिम, ओपन जिम सकेत जी ने लगाया, वहाँ शूटिंग रेंज है, वहाँ स्क्वैश कोर्ट वगैरह बनाया है।
हाँ वो शूटिंग
इतना काम सकेत जी ने उसके अंदर किया है, आप सोच नहीं सकते। ये तो संस्था है आरकेएसडी कॉलेज की, वो इसको मैनेज कर सकती है या कोई बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट मैनेज कर सकता है, वरना इतना बड़ा स्पोर्ट्स स्टेडियम और कॉम्प्लेक्स मैनेज करना कि उसके ऊपर खर्चा ही बहुत ज़्यादा है। फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पे हर आदमी जो भी आता है फ्री ऑफ कॉस्ट है। इतना कार्य किया है। मैं तो मेरे तो बार बार कहते करते प्रधान जी आना है यहाँ से, सकेत और जिस तरह सकेत है, सुनील जी हैं और साथ में हमारे नोनी भाई हैं, इन्होंने वहाँ काफ़ी काम किया है। साथ में चंद्रभान जी भी थे उनके चेयरमैन, उसमें वाइस चेयरमैन थे वहाँ, तो उन्होंने भी काफ़ी साथ मिलके काम किया है। लेकिन अगर आप स्पोर्ट्स स्टेडियम में जाके देखें तो आप ये कहोगे भाई संस्था ने ही काम किया है।
ये तो काम हो गया। आपकी इस चीज़ों को प्राथमिकता में क्या चीज़ें रहेगी वो आगे बढ़ाने में?
प्राथमिकताओं में यही चीज़ रहेगी भाई इसी चीज़ को कायम रखते हुए इसको आगे बढ़ाया जाए, इसको नीचे ना लेके जाया जाए। कोई भी कार्य है जैसे स्पोर्ट्स का है, हमारे और बच्चे, और यहाँ पे भी हम नेशनल गेम्स भी कराने की, किसी प्रकार के भी नेशनल गेम कराने की भी कोशिश करेंगे, ताकि हमारे यहाँ के युवाओं को उससे थोड़ा सा ऊर्जा भी मिलेगी और उनमें ये भी आएगा भी मैं भी ये देखो आज ये भी है, भी हम भी आगे जाएं। और हम जो बच्चे हमारे एकेडमी में पढ़ते भी हैं और बाहर स्पोर्ट्स में खेल के आते हैं, तो संस्था उनको पहले भी सपोर्ट कर रही है और आगे भी सपोर्ट करेगी।
अश्वनी जी, लास्ट सवाल मेरा कि कहते आरकेएसडी कॉलेज से एक और एस्पेक्ट शहर का जुड़ा हुआ है, वो है लोगों का रोज़गार का। लोगों में कई बार रहता है कि नई मैनेजमेंट आएगी, किसी को हटाते हैं, किसी को लगाएंगे, क्या आपकी इसमें वो रहेगी?
नहीं, देखो जो हमारी कॉलेज की संस्थाओं से बीस बीस साल से जुड़े हैं, अगर वो संस्था के हित में कार्य कर रहे हैं, बेशक वो हमारे साथ रहे हैं या हमारे खिलाफ रहे हैं, तो उनका रोज़गार नहीं छीना जाएगा। लेकिन अगर वो कॉलेज की संस्था के हित के खिलाफ काम करेंगे, देखो उनके ऊपर तो एक्शन लेना पड़ेगा। और जहाँ तक रोज़गार की बात है, अगर कोई नए कोर्सेज जाते हैं कॉलेज के अंदर तभी रोज़गार पैदा होगा, वरना अगर हर आदमी ये सोचता है रोज़गार तो जी
क्योंकि बहुत सारे लोग आपके पास अब आने वाले हैं कि हमें यहाँ रोज़गार दो।
रोज़गार की जो बात है, पहले ही पूरा एकेडमिक सिस्टम पूरा होता है। अगर कोई छोड़ के जाएगा तभी तो रोज़गार मिलेगा ना। ऐसा तो नहीं है अभी अगर कोई नया कोर्स आवे, कोई नया कोई चीज़ आएगी तभी उसके अंदर रोज़गार की वो होगी। ये कोई है तो इंडस्ट्री तो है नहीं भाई, नई इंडस्ट्री लगी तभी तो कोई होगा, ऐसा कुछ नहीं है।